किसान भाइयों नमस्कार, Malwa farm में सभी किसान भाइयों का स्वागत है। आज की वीडियो बना रहे हैं इंद्रजीत भाई के पास। सामने जो आप गायें देख पा रहे हो, ये सारी गायें आज इनके पास सेल के लिए अवेलेबल है। HF गायें हैं और HF क्रॉस में गायें हैं। क्या रेट की गायें हैं, कितने दूध की गायें हैं, उसके बारे में ये वीडियो रहेगा। कोई भी किसान को अगर ये गायें पसंद आती है, पूरी का पूरा लॉट खरीदना चाहता है या सिंगल सिंगल गायें सिलेक्शन करके खरीदना चाहता है, तो आप इनके दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हो या वीडियो कॉल करके देख सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि वीडियो डालने के बाद अजय गायें तुरंत सेल हो जाती है, तो ये गायें सेल होती है तो इनके पास और गायें आती रहती है। तो आपने क्या करना है, वीडियो कॉल करो, जो गायें प्रेजेंट अवेलेबल है वो आप खरीद सकते हो, उनकी डील कर सकते हो। एक वीडियो बनाकर दिखाने से आपको एस्टीमेट हो जाता है कि अभी कौन सा स्टॉक Punjab में चल रहा है और कौन सा स्टॉक, अ, क्या रेट पे चल रहा है। तो वही है आज की वीडियो में आपको रेट बताया जाएगा, दूध और लैक्टेशन के बारे में, क्वालिटी के बारे में बताया जाएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले सभी किसान भाइयों से निवेदन है, जो Malwa farm के साथ नहीं जुड़े, Malwa farm को सब्सक्राइब करो और जो पेज है उसको फॉलो जरूर करो। नमस्कार भाई,
नमस्कार सर जी।
कितनी गायें अवेलेबल है आज?
आज अपने पास सर सात गाय अवेलेबल है जी।
Average rate
average rate sir अपना आज पचपन से लेके नाइन्टी तक है सर।
और दूध की एवरेज क्या रहेगी?
दूध की एवरेज सर सत्रह अठारह लीटर से स्टार्ट होके थर्टी थर्टी प्लस वाली गाय है अपने पास सर आज।
ठीक है जी।
जी सर। और सभी प्रकार की गाय है सर, HF भी है, प्योरिटी में भी गाय है। जैसे किस भाइयों की जिनकी थोड़ी क्रॉस में ज़्यादा दिलचस्पी है उनके लिए स्पेशल क्रॉस गाय भी है, जो फैट रेट पे फोकस करते हैं, जो सर्वाइविंग का थोड़ा सा मानते हैं भी हाँ सर्वाइव नहीं होती ज़्यादा ब्रीड वाली गाय, तो उनके लिए ये ऑफर भी आज क्रॉस गाय भी अपने पास अच्छी वाली फर्स्ट टाइमर सेकंड टाइमर दांतों में बछड़ी है। और ये HF नगीने तो आप देख ही रहे हो सर जी।
जिम्मेवारी आपकी क्या रहती है कि जो क्वालिटी बोल दी या वीडियो में बात बोल दी वो किसान को यहाँ पर आकर एज इट वैसे ही मिलेगा?
जी जी बिल्कुल, जिम्मेवारी वैसी है सर, अपना तो यही रहता है। अभी कई किसान बोल देते हैं ऑनलाइन बुकिंग कर लेते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चलते हैं, मगर मेरा सर यही मैं प्रेफर करता हूँ हर किसान भाई को भी अपना अपना एक दिन के लिए काम छोड़ के प्लीज़ आप आ जाओ, गाय खुद सेलेक्ट करके जाओ, आप पास आके गाय देखो, वीडियो कॉल में कुछ और दिखता है, ठीक है सर, थोड़ा बहुत फ़र्क रहता है, यदि अपनी नज़र से पास आके देखते हो तो ये आपके लिए बेटर है। गाय खुद आप चेक करो, Milking चेक करो, ठीक है, गाय की आप पूरी उसकी एज वगैरह चेक करो, दांत चेक करो भी हाँ वाकई में इतने दांत है, इतना दूध निकाल देगी क्षमता है। और जो रास्ते की जिम्मेवारी सर्वाइविंग का दिक्कत है, जो किसान भाइयों के मन में थोड़ा सा थॉट चलता है, उसके लिए क्या है सर, उसके लिए हम प्रॉपर मेडिसिन वगैरह यूज़ करते हैं। कई बार ठीक है दूर का सफ़र हो जाता है, जैसे गाय Maharashtra जाती है सर, अठारह सौ दो हज़ार किलोमीटर का सफ़र हो जाता है, दो तीन स्टॉप पड़ते हैं, तो उसके लिए थोड़ा बहुत फीवर वगैरह होना, थकावट से ऊंच नीच वो होता रहता है, मगर कोई ज़्यादा बड़ी इशू वाली बात नहीं रहती सर। वो क्या है, वो दो तीन दिन में गाय सेट हो जाती है। जो अदर नेचर में जाएगी, अदर वेदर में जाएगी तो ये थोड़ा बहुत वो तो होता ही रहता है, मगर कोई बड़ी बात नहीं होती सर। हाँ कस्टमर को अच्छे से उनको समझाया जाए भी इसको क्या देना है, इसका कितने टाइम फीवर चेक करना है, क्या क्या इसको इंजेक्शन देना है, वो सारा गाइड करते हैं सर। उनके लिए वो सारी वो प्रॉब्लम हम खुद सॉल्व करके देते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहती। रास्ते में जो केयर टेकर जाते हैं वो भी अच्छे जाते हैं सर, और हम भी जब तक गाय घर नहीं पहुंचती तो हमारा सर यही फोकस रहता है आदमी के घर पे गाय पहुंचे, पाँच चार दिन में गाय सेट हो, अच्छा दूध दो, तो हमें ऐसा लगता है कि हाँ हमने काम किया है सर। ऐसा नहीं है गाय यहाँ से लोड कर दी तो हमारी जिम्मेदारी खत्म होगी गाय।
जे गायें चला दो जिसके पास खड़े हो, ये कौन से लैक्टेशन में है?
जी ये सर सेकंड टाइमर बच्चा है, अभी मुंह से छः ही दांत है, HF ब्रीड का top quality का बच्चा है सर। आप खुद ही देख लो, आप गाय गई प्रेग्नेंट है सर, अभी दस पंद्रह दिन कच्ची है गाय, दूध ये दे देगी सर।
प्रेग्नेंट है, दूध कितना देगी,
अब इसने first time seventy sorry twenty seven litre दूध दिया है, अब की आशा है सर बत्तीस तैंतीस लीटर खुला निकाल देगी। अभी गाय के दस से पंद्रह दिन पेंडिंग है, आप खुद ही चेक कर लो सर। रिंकल देखो कितने बाकी हैं, टीट्स देखो कितने अच्छे हैं और कितनी अच्छे इक्वली गैप पे लगे हुए हैं। गाय की लेंथ चेक कर लो, गाय का देखो फेस क्वालिटी चेक कर लो सर, शाइनिंग चेक कर लो गाय, आप खुद ही देख, देख सकते हो भी गाय इतना दूध निकाल सकती है या मैं अकेला बोलने वाली बात है।
क्या रेट पे सेल करोगे आप?
रेट इसकी सर डिमांड 95 की है, मगर ये 80 में डन कर देंगे सर। गाय आप खुद ही
तो किसान भाइयों गाय सेल के लिए अवेलेबल खड़ी है, अस्सी हज़ार में आपको गाय मिल जाएगी। तीस लीटर से ऊपर गाय का दूध रहेगा, प्रेग्नेंट गाय है, क्वालिटी आप देख सकते हो, क्वालिटी आपके सामने है।
बिल्कुल सर ठंडी सील गाय है, HF की ब्रीड की फुली ब्रीड का बच्चा है सर। आप अडर देखो कितना कंपैक्ट अडर और कट वाला अडर लगा हुआ है सर, फॉरेन टाइप अडर। ये बत्तीस तैंतीस लीटर ये नहीं देगी सर तो और छोटी छोटी बछड़ियाँ नहीं निकालेगी। आप बछड़ी का
इसके साथ वाली का बता दो, ये कौन से लैक्टेशन में है?
साथ में ये भी सर सेकंड टाइमर है, ये क्रॉस बछड़ी है और क्रॉस भी Jersey में क्रॉस है सर ये।
और प्रेग्नेंट है ये भी,
हाँ सर ये भी प्रेग्नेंट अभी इसके 10 से 12 दिन ये इसके ही पेंडिंग पड़े हैं। और इसकी जो बड़ी खासियत है सर, एक तो ठंडी सील गाय है और दूध क्वालिटी में दूध दे देगी सर ये बाईस तेईस किलो खुला। इसको मैं ये सर दे देंगे हम, डिमांड इसकी 72 की है मगर 62 में डन कर देंगे सर ये गाय।
क्या रेट पे सेल करोगे?
और दूसरी बात करूं सर, इसकी जो एक बड़ा जो इसके लिए फ़ायदा है सर, इसका फैट रेट पाँच के लगभग आएगा, पाँच से कम नहीं होगा और दूध क्वालिटी बाईस तेईस लीटर खुला निकाल देगी।
ठीक है,
आप गाय आपके सामने है, Jersey का क्रॉस है सर ये।
ये ले आओ इसे पहले नंबर वाली गाय को बाहर। कौन से लैक्टेशन में है ये
ये सर फर्स्ट टाइम बच्चा देगी अभी।
और दांतों में जी
दांतों में सर दो दांत है और चार के उठा रही हैं, अभी दो ही है, पूरे उठाए भी नहीं है।
कितना टाइम लेगी बच्चा देने में?
बच्चा देने में सर पंद्रह से बीस दिन ले जाएगी बछड़ी। फर्स्ट टाइम पे दूध सर दे देगी है आराम से खुला बाईस तीस लीटर खुला निकाल देगी।
और दूध आगे को चला दो। क्या रेट पे सेल करोगे जी?
जी। ये दे देंगे सर सेवेंटी में दे देंगे सर गाय, सत्तर हज़ार में बहुत अच्छी बछड़ी है सर। अभी तो इसने गाय बनना है, जब सेकंड टाइमर होगी तब ये दूध दे देगी थर्टी के नियर अबाउट। अभी ट्वेंटी टू ट्वेंटी के आसपास तो खुले ही चली जाएगी। आप बछड़ी की क्वालिटी देख के बता सकते हो भी हाँ इतना दूध देने वाली है या नहीं है। <clears throat> मगर आप देखो HF का नगीना है सर, अभी पंद्रह से बीस दिन पेंडिंग है, ठंडी सील गाय है बछड़ी, मुंह से भी दो ही दांत है सर।
जे गायें ले आओ बाहर जी, कौन से लैक्टेशन में है?
ये सर सेकंड टाइमर है, मुंह से छः दांत है और प्रेग्नेंट है सर।
और प्रेग्नेंट है जी भी?
इसके पड़े हैं अभी पंद्रह से बीस दिन, ये लाई जाएगी, थोड़ा ज़्यादा कच्ची है उनसे ये। और गाय दूध दे देगी सर पच्चीस लीटर आराम से।
दूध कितना देगी भाई? और क्या रेट पे सेल कर दोगे?
ये दे देंगे सर सिक्सटी एट में डन कर देंगे सर ये गाय। बछड़ी सेकंड टाइमर, ये आप क्वालिटी से चेक करो, HF क्रॉस का नगीना सर ये। आप लेंथ देखो बछड़ी कितनी है, अड्रेस देखो सर, शाइनिंग देखो बॉडी की कितनी है, फेस क्वालिटी चेक करो, स्किन वाइज चेक करो सर। ठंडी सुद्धी गाय है सर, अडर देखो आपने कितना अच्छा अडर है और ठंडी सील है। मिल्क वेन्स देखो आप, गाय की क्वालिटी देखो सर, फिर आप भी बोलोगे हाँ भैया इतने दूध वाली है या अकेली बोलने वाली बात है।
इसके साथ वाली का भी बता दो, जे जो क्रॉस में खड़ी है जी कौन से लैक्टेशन में है?
ये फर्स्ट टाइम बच्चा देगी सर, दांतों में चार दांत हो चुकी है सर।
दांतों में भाई?
ये गैप बना सर, आज एक गाय प्रेग्नेंट है, ब्याई हुई है, उधर है वो, उसके नीचे बछड़ी है।
मतलब सारा स्टॉक गाभन है।
मगर जी भैया ये दूध देगी सर सोलह सतारह लीटर खुला दे देगी ये।
चलाओ इसे भाई। ये दूध कितना देगी? और क्या रेट पे सेल करोगे?
ये सिक्सटी में दे देंगे सर। मुँह से चार दांत हो चुकी है सर, फर्स्ट टाइम बच्चा देगी ये। लेंथ देखो सर बछड़ी की, अभी तो ये फर्स्ट टाइम है, जो आगे जाके सेकंड और थर्ड टाइम में दूध निकालेगी ना, तब ये पता चलेगी कि कितनी गाय बड़ी गाय बनना है इसने सर। अभी देखो थोड़ा डर रही है इसलिए नहीं आई है, मगर ऐसा देखो तो आप बछड़ी की लेंथ देखो आप कितनी लंबी है, कितनी हाइट वाली है, और नीचे से अडर देखो कितना शेप वाला अडर लगा हुआ है सर इसको। तो किसान भाई ये थी आज की हमारी गाय जो सभी की सभी प्रेग्नेंट है। एक गाय उधर अपने दूसरी साइड खड़ी है, उसने बच्चा दिया हुआ है। ये अपने पास छः सात गाय आज के लिए जो आज का स्टॉक है जो प्रेग्नेंट है। इसमें सर आपने देख ही ली है, सभी तरह की गाय है, क्रॉस गाय भी है इसमें, ब्रीड में भी गाय है। तो हमारा फोकस क्या है, जैसी कस्टमर की डिमांड है वैसा एनिमल हम प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। किसी की ज़्यादा ब्रीड पे काम करते हैं जो भाई, तो उनके लिए ज़्यादा ब्रीड की भी एनिमल हम दे देंगे, उनको प्रोवाइड करवा देंगे। तो जो किसान भाई थोड़ा फैट के ऊपर या क्रॉस में काम करते हैं तो क्रॉस के तो अपने पास रहते रहता है, ब्रीड पे भी रहता है, तो रहने सहने की कोई दिक्कत नहीं है किसान भाई।
कहीं से भी आता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रास्ते में कोई उन्नीस की होती है तो हम बैठे हैं, घर तक की जिम्मेवारी लेते हैं हम गाय पहुंचाने की। और दूसरी बात है सर्वाइविंग की, मैं फिर दोबारा बोलता हूँ, सर्वाइविंग का कोई दिक्कत नहीं रहता। कई किसानों के दिमाग में थॉट चलता है या डर महसूस होता है उनको भी हाँ भैया उधर की गाय, Punjab की गाय सेट होगी या नहीं होगी। मगर क्या है, हमारे सर दोनों वेदर सेम ही पड़ते हैं। गर्मी भी हाई लेवल पे पड़ती है तो अपनी सर्दी भी उसी उसी लेवल पे पड़ती है। तो हमारी Punjab की गाय सर कहीं पे भी किसी भी जगह सेट कर लो, वो आदमी के ऊपर डिपेंड है कैसा उसको फीड देता है, जो किसान इधर से गाय लेके जाता है कैसा उसका रख रखाव करता है, तो हमारे हिसाब से करेगा तो थोड़ा ईजी हो जाएगा। हम गाइड करेंगे उनको भी भैया ये देना है, ये देना है, तो सर्वाइविंग की तो कोई दिक्कत ही नहीं आती है। और दूसरी बात, कहीं का भी किसान भाई अपने पास आता है तो फुली गारंटी अपना ये है भी हमारा वहाँ पे माल गया है, पहले उनसे पूछ लो हमारे काम के बारे में, ठीक है, फिर हमारे पास आना। और जो भी किसान भाई जो दूर से आ रहे हैं, अदर स्टेट से आ रहे हैं, और जो किसी से भी गाय लेते हैं तो मगर उसका गाय का थोड़ा रिकॉर्ड लो, गाय नई एज की गाय लेके जाओ, जो आपके आगे तीन चार ब्यात आप ले सको, उनसे बच्चे ले सको, अपनी घर की गाय खुद की बछड़ियाँ रेडी कर सको। तो मेरा यही निवेदन है, कहीं पे भी गाय लो, थोड़ा नॉलेज के साथ अपनी भी खुद नॉलेज इकट्ठी करो। जिस आदमी से आप गाय लेते हो उनका भी देखो भी थोड़ी बहुत उनको नॉलेज है या उनका अकेला sale purchase का काम है। तो किसान भाई, मैं आशा करता हूँ किसान भाई जैसे प्यार दे रहे हैं वैसे ही मिलता रहेगा और अच्छी अच्छी चीज़ें आपको अच्छे अच्छे एनिमल हम प्रोवाइड करवाते रहेंगे। धन्यवाद सर।